kelanchal times, हर खबर पर हमारी नजर।
नमस्कार, स्वागत है आप सभी का kelanchal times में। मैं हूं आपके साथ मानसी त्यागी। रुक करते हैं इस वक्त की badikhabar पर। देश की राजधानी दिल्ली में एक और घोटाले का दावा किया जा रहा है। दिल्ली के उपराज्यपाल कार्यालय ने दावा किया है कि दिल्ली सरकार के अस्पतालों में नकली दवाएं मिली हैं। LG दफ्तर ने कहा कि अस्पताल में जांचे गए 10% नमूने फेल साबित हुए हैं। दिल्ली के LG विनय कुमार सक्सेना ने इस पूरे मामले की CBI जांच की सिफारिश कर दी है। तो वहीं बताया जा रहा है कि विजिलेंस विभाग की रिपोर्ट के आधार पर LG ने यह एक्शन लिया है। विजिलेंस विभाग की रिपोर्ट को आधार बनाकर CBI जांच की सिफारिश करते हुए दिल्ली के LG विनय कुमार सक्सेना ने मुख्य सचिव को लिखे नोट में कहा है कि यह चिंताजनक है, ये दवाएं लाखों मरीजों को दी जा रही हैं। दवा की खरीद में भारी बजट आवंटन पर भी चिंता जताई गई है। विजिलेंस विभाग की रिपोर्ट कहती है कि सरकारी प्रयोगशालाओं में भेजे गए 43 नमूनों में से 3 नमूने विफल रहे क्योंकि 12 रिपोर्ट अभी भी लंबित हैं। निजी प्रयोगशालाओं में भेजे गए अन्य 43 नमूनों में से 5 नमूने विफल हो गए और 38 नमूने मानक गुणवत्ता के पाए गए हैं। विजिलेंस विभाग ने सिफारिश की है कि क्योंकि 10% से ज्यादा सैंपल फेल हो गए, इसीलिए विभाग को सैंपलिंग का दायरा बढ़ाना चाहिए। दवाएं सरकार की केंद्रीय खरीद एजेंसी के द्वारा खरीदी गई और सरकारी अस्पतालों और मोहल्ले के क्लिनिकों को आपूर्ति की गई। तो वहीं कुछ दवाओं के नाम शामिल हैं जिसकी दवाएं सरकारी और निजी दोनों लैब टेस्ट में फेल हो गई हैं। इतना ही नहीं, कुछ दवाएं निजी लैब में फेल हुई हैं। 11 सैंपल की रिपोर्ट चंडीगढ़ की सरकारी लैब में अभी पेंडिंग है। रिपोर्टों का निष्कर्ष है कि जो दवा विफल हो गई है वे मानक गुणवत्ता की नहीं है। बहरहाल नकली दवाएं मामलों में CBI जांच की सिफारिश पर दिल्ली सरकार के मंत्री गोपाल राय ने कहा कि अभी मेरे पास इसकी कोई जानकारी नहीं है। उन्होंने कहा कि उसकी पूरी जानकारी जुटाकर सरकार अपना रुख साफ करेगी। गोपाल राय ने यह भी कहा है कि वैसे CBI की जांच की सिफारिश हर तीसरे दिन होती है, लेकिन जांच में कुछ निकलता नहीं है। इससे दिल्ली के काम प्रभावित होते हैं। जहां जहां की फाइल CBI के पास चली जाती है वहां वहां अधिकारी काम करना बंद कर देते हैं। दरअसल दिल्ली के LG ने दिल्ली सरकार के सरकारी अस्पतालों में नकली दवाएं मिलने के मामले की जांच की CBI सिफारिश ऐसे वक्त में की है जब सीएम अरविंद Kejriwal सरकार के कई नेता लगातार भ्रष्टाचार और घोटालों की वजह से मुसीबत में फंसे हुए हैं। खुद अरविंद Kejriwal को ed दिल्ली शराब घोटाले से जुड़े मनी लॉन्ड्रिंग मामले में पूछताछ के लिए 3 बार समन जारी कर चुकी है। तो वहीं बता दें कि अभी दिल्ली सरकार में मंत्री रह चुके मनीष सिसोदिया, सत्येंद्र जैन और आम आदमी पार्टी से राज्यसभा सांसद संजय सिंह कथित अलग-अलग घोटालों की वजह से ed और CBI की एक्शन की वजह से जेल में हैं। मनीष सिसोदिया और संजय सिंह दिल्ली शराब घोटाला केस में जेल में हैं, तो वहीं सत्येंद्र जैन मनी लॉन्ड्रिंग से जुड़े मामले में जेल में हैं।
इस विजिलेंस रिपोर्ट के हिसाब से This is with the reference to the general complaints of various action sections of the people regarding substandard medicines being supplied in Delhi government hospitals. ये लोगों की शिकायत आई है, उसके बाद जांच हुई है। Three drugs were found to be not of standard quality. जैसे जैसे जांच हो रही है वैसे वैसे बताया जा रहा है। उन दवाइयों के नाम भी लिखे हैं। उसके बाद फिर आता है कि section 25 of drugs and cosmetics act 1942 not of standard quality. ये कुछ और दवाइयों के नाम आए हैं। Providing medicines which are not of standard quality to the citizens of Delhi is a serious issue and amounts to be compromising with public health and safety, besides spending huge budgetary resources on such drugs which are not of standard quality. The implications of distri- uh, distributing drugs which are not of standard quality is far and wide with the reference to the public health. और मैं हैरान था, अभी दवाइयों के नाम में पढ़ रहा था, इसमें से जो सबसे पहली दवाई है एम्लोडिपिन, ये हार्ट के लिए होती है। आप समझिए, जो दिल के मरीज़ अपने इलाज के लिए हॉस्पिटल में जाते होंगे और उनको इस तरह की दवाई दी जा रही है जो दवाई नहीं है, सिर्फ गोली है, जिससे कुछ फ़र्क नहीं पड़ना, जिसको ठीक नहीं होना, जिसने कुछ रिएक्ट नहीं करना, उल्टा उस शरीर का नुकसान करना है, उस मरीज़ की हालत क्या होगी। ऐसी कई दवाइयों के नाम इसमें लिखे हैं, लेकिन लोगों की ज़िंदगी से खेलना, उनको घटिया मेडिकल दवाइयाँ देना, ये ऐसा अपराध है।
kelanchal times, हर खबर पर हमारी नजर।